Hey guys, good morning, SP Choudhary है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो का मकसद ये है कि भाई UPNHM ने पीछे 2700 प्लस पोस्टों के लिए फॉर्म फिल करवाए थे, जिसकी फ़ीस वगैरह बिल्कुल से नहीं थी। तो उस जो फॉर्म फिल किया था उसके जो है एडमिट कार्ड उन्होंने डिक्लेयर कर दी हैं, रिलीज़ कर दी हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर, और जल्द ही इसका एग्ज़ाम होने वाला है। तो वीडियो के अंदर पूरी बात करने वाले हैं कि कैसे आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, कब आपका एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के अंदर नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, एग्ज़ाम के अंदर टोटल क्वेश्चंस कितने आएंगे और जो क्वेश्चंस आएंगे उनके अंदर कितना नर्सिंग का सिलेबस रहता है, कितना अदर सिलेबस रहेगा, ये पूरी जो भी इंफॉर्मेशन है ये अपन सभी की सभी बात करेंगे। टाइम ड्यूरेशन का, क्वेश्चंस का, नेगेटिव मार्किंग का, साथ में क्या क्या लेके जाना होगा, किस चीज़ को ध्यान रखना होगा, कौन कौन इसके अंदर जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे अदर स्टेट के लोगों ने भी इसके अंदर फॉर्म फिल किया था, तो उनके लिए हम पहले ही बता देते हैं। यहाँ पे शुरू करेंगे उस टाइम एडमिट कार्ड के इंस्ट्रक्शन के अंदर बता देंगे कि आप जाओ या नहीं, क्योंकि फॉर्म फीस थी नहीं तो बहुत सारे लोगों ने, अदर वालों ने भी फॉर्म फिल कर दिए थे। वो जाने का जो है कोशिश करे या नहीं करे, क्योंकि आगे आने वाले टाइम के अंदर उनके साथ क्या हो सकता है वो भी इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं। तो चलिएगा बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन करके रखा हुआ है, ध्यान रहे क्रोम ब्राउज़र को ही ओपन करना है और डेस्कटॉप साइट के अंदर आराम से ओपन करके आप इसको, जैसे मैं यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ पे एक वेबसाइट पेस्ट करता हूँ। ये वेबसाइट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। ये वेबसाइट पेस्ट करने के बाद में मैंने जनरली वेबसाइट को सर्च कर दिया है और यहाँ पे आ गया है national health mission, department of health and family welfare, government of UP. और नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे आता है कैंडिडेट लॉगिन, आईडी और पासवर्ड यहाँ पे पूछता है। तो ये आईडी और पासवर्ड अपने को यहाँ पे इंटर कर देने हैं। यहाँ पे आईडी और यहाँ पे पासवर्ड और ये जो कैप्चर है वो यहाँ पे ये इंटर करने हैं। ये सब कुछ इंटर करने के बाद में अपने को क्या कर देना है, जनरली आईडी फिल करनी है, पासवर्ड फिल करना है, ये कैप्चर यहाँ पे फिल करने हैं और उसके बाद जनरली लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो नया इंटरफेस जो ओपन होगा उसका कुछ इस तरह से होगा जो कि आपके सामने है। जैसे ही फ्रेंड्स उसको अपन लॉगिन करते हैं तो ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपकी स्क्रीन ऐसी आएगी कि या योर एप्लीकेशन हैज़ बीन जो सबमिट है सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद अपन इसको क्या कर देते हैं, क्लोज़ कर देते हैं और नीचे इसको जाते हैं तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आती है। देखिएगा एप्लीकेशन फॉर्म लिखा हुआ आता है और नीचे आपका एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा पूरा, जैसे ही स्क्रॉल डाउन करोगे। और यहाँ पे एक ऑप्शन आगे रखा हुआ है, देखिएगा एडमिट कार्ड। इस एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन के ऊपर आपको जनरली क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो नीचे चलोगे, स्क्रॉल डाउन करोगे तो ऐसा इंटरफेस कुछ आएगा। देखिएगा यहाँ पे एडमिट कार्ड लिखा हुआ आया है, ओके। और ये के बाद छोड़ दीजिए आप और नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो ऐसा आता है यहाँ पे, देखिएगा NHM staff nurse fourth and ग्यारह दिसंबर 2021, यानी एग्ज़ाम होना है वो 11 दिसंबर 2021 को होने वाला है। और ये इन्होंने लोकेशन दी है कि भाई आपका एग्ज़ाम कहाँ होगा, नोएडा उत्तर प्रदेश के अंदर होगा। जो भी ये कैंडिडेट जिन्होंने हमें आईडी पासवर्ड प्रोवाइड करवाए हैं। और ओके, आई जो ऑन डिजिटल जोन जो स्कूल या कॉलेज है इसके अंदर होने वाला है। यहाँ पे इन्होंने टाइम दे दिया है कि भी ग्यारह तारीख को होगा दिसंबर के अंदर। ओके, और बारह बजे से लेके साढ़े बारह बजे से लेके अढ़ाई बजे तक, यानी ट्वेल्व थर्टी से लेके और टू थर्टी तक एग्ज़ाम होने वाला है। इसके बाद अपन इसको क्या कर लेते हैं, डाउनलोड करके फटाफट से इसके इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं। तो मैं इसको जनरली क्या करता हूँ, डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ और इसकी चलते हैं अपन एडमिट कार्ड के ऊपर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अपन एडमिट कार्ड के ऊपर आ गए हैं, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर दिया है। इससे ऊपर आपकी पूरी इन्फॉर्मेशन होगी, इस साइड के अंदर साइन और फ़ोटो होंगे। और यहाँ पे देखिएगा ये टाइम दे रखा है कि साढ़े बारह से दो तीस तक रहेगा सेशन सेकंड के अंदर, यानी इसके अलग अलग सेशन है, मॉर्निंग होगा, आफ्टरनून होगा और इवनिंग रहेगा। ओके, और इसके अंदर यहाँ पे सिटी दे रखी है कि सिटी रहने वाली है, जो जहाँ पे आपका एग्ज़ाम होगा वो नोएडा रहने वाला है। ये लोकेशन रहने वाली है नोएडा की, जहाँ पे आपका एग्ज़ाम होगा। नीचे केयरफुली अपने इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेते हैं और ये बता रहे हैं कि भाई ए फोर साइज़ के पेज के ऊपर आपको प्रिंट लेना है। कोई भी आईडी जो आपने फॉर्म के अंदर लगाई है वो हो तो बढ़िया है, वो आपके पास होनी चाहिए ओरिजिनल। ओके, और बॉल ब्लू पेन जो है आपके पास होना चाहिए और इसके साथ आपके अदर कोई भी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। आपकी फ़ोटो हो सकती है, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, बाकी आपको कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आगे चलते हैं तो यहाँ पे बताया गया है सौ क्वेश्चंस आएंगे जिसके अंदर अस्सी क्वेश्चन नर्सिंग के रहेंगे और जो सेकंड टाइप्स का जो है उसके अंदर general aptitude, reasoning, general awareness, basic computer के नॉलेज से संबंधित बीस क्वेश्चन रहेंगे, यानी नर्सिंग के अस्सी क्वेश्चंस और अदर के बीस क्वेश्चन रहने वाले हैं। ओके, टू आवर्स का यहाँ पे पेपर रहने वाला है, सौ क्वेश्चंस रहने वाले हैं। नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर होगी नहीं और हर एक क्वेश्चन का एक मार्क्स मिलेगा, यानी सौ क्वेश्चंस रहेंगे, टू आवर्स यहाँ पे टाइम मिलेगा, सौ नंबर का रहेगा और नेगेटिव मार्किंग होगी नहीं। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। तो यहाँ पे बताया गया है पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट हैं उनको एक्स्ट्रा जो है बीस मिनट मिलने वाले हैं, तो उनको जो है पीडब्ल्यूडी वाले एडिशनल टाइम जो है चालीस मिनट, दो दो घंटे जो टाइम था उसको उनके लिए बढ़ाया गया है पीडब्ल्यूडी वालों के लिए। वो सेंटर पे डिपेंड करता है कि आपको इस टाइम ड्यूरेशन का फ़ायदा मिलता है या नहीं। अदर कोई भी चीज़ आपको कोई मशीनरी, किसी भी टाइप का कोई इंस्ट्रूमेंट कुछ भी साथ में लेकर नहीं जाना है। बाकी सभी इंस्ट्रक्शन जो और एग्ज़ाम के अंदर होते हैं सेम टू सेम रहने वाला है। ओके, अगर आपकी कोई भी आईडी के अंदर या एडमिट कार्ड के अंदर मिस्टेक आई है तो आप जो है फैसिलिटेटर काउंटर जो होता है, यानी जो की सहायता काउंटर, या पहले आप वहाँ पे जाके मिल सकते हो। देखिएगा बारह से बारह बजे होगा तो बारह से दो बजे तक जो इवनिंग वाला है वो जाके मिल सकता है, दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और ख़ुद की पास आईडी लेके। मान के चलो एडमिट कार्ड के अंदर नाम आपका मिस्टेक हो गया, पिताजी का नाम हो गया या साइन आ गई, तो आपको अपनी आईडी लेके जानी है, अपना जो है पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लेके जानी है, ओरिजिनल आईडी लेके जानी है और पहले जाके वहाँ पे संपर्क कर लेना है ताकि आपको कोई भी इशू वहाँ पे नहीं हो। और साथ में आपको इस वेबसाइट के के ऊपर भी आपको इंस्ट्रक्शन इससे संबंधित कोई ना कोई जो है ईमेल एड्रेस वगैरह मिल जाएगा। तो दस तारीख तक आप वहाँ पे भी विजिट करके अपना एडमिट कार्ड से संबंधित कोई भी क्वेरी हो उसको सही करवा सकते हो। ओके, और यहाँ पे दिया हुआ है टी ए डी आपको नहीं मिलेगा जब कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट होगा। आपका पेपर रहने वाला है वो ऑनलाइन रहने वाला है, ऑफलाइन नहीं रहेगा। और ये तो बहुत सारी चीज़ें दे रखी है जो सभी के अंदर है कि आपको कोई भी चीज़ का अलाउंस वगैरह नहीं मिलेगा एग्ज़ाम के टाइम में, ये कोई ज़्यादा महत्वपूर्ण बातें नहीं है। तो इस वीडियो के अंदर फ्रेंड्स इतना ही, उम्मीद करेंगे। टोटल ड्यूरेशन यहाँ पे टेस्ट का 120 मिनट यानी दो घंटे मिनट के अंदर दे रखे हैं, सेम ही बात है, बाकी तो कुछ है नहीं इसके अंदर। यहाँ पे बताया हुआ है कैसे आपको ऑनलाइन पेपर देना होगा, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें आती है। ओके, तो ये इस वीडियो के अंदर पूरी इंस्ट्रक्शन थे। वीडियो कैसा लगा ये ध्यान रखना, और एक चीज़ का और ध्यान रखना, एडमिट कार्ड के साथ में जो फोर्थ नंबर का पेज है, एक तो एक नंबर का पेज प्रिंट लेना है आपको, एक फोर्थ नंबर के पेज का प्रिंट लेना है। ध्यान रखना दोनों पेज के प्रिंट लेने हैं। एक नंबर के पेज का प्रिंट लो, इसके बैक साइड के अंदर फोर्थ नंबर के प्रिंट ले लेना, यानी एक ही पेज के ऊपर ले लेना, ताकि इसके अंदर कुछ इंस्ट्रक्शन है, डिक्लेरेशन दे के रखे हुए आपको फीवर वगैरह हुआ है, कफिंग हुई है, नोज़ रनी नोज़ हुआ है, ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी है, ये कुछ इंस्ट्रक्शन है। ये अगर आपको होते हैं तो येस करना है, अगर नहीं है तो ऐसे ऐसे कर देना है, अगर एग्ज़ाम देना है तो ऐसे ही करना होगा। ओके, अगर येस करते हो तो आपको अलग से बिठाया जाएगा, वो थोड़ी सी अलग प्रोसेस रहती है। और यहाँ पे अपना कैंडिडेट का जो है आ, नाम भरना है, यहाँ पे आपके रोल नंबर भरने हैं, यहाँ पे डेट ऑफ एग्ज़ाम और यहाँ पे डेट ऑफ सेंटर भरना है, और यहाँ पे आपके सिग्नेचर करने हैं। ये एडमिट कार्ड के बैक साइड के ऊपर आप प्रिंट ले सकते हो। तो भाई इस वीडियो के अंदर इतना ही, कैसा लगा वीडियो बता देना। और आज हाँ, आज आप एक जो है अच्छा वीडियो आ रहा है आपके लिए, फॉरेंसिक टेस्ट। बहुत सारे लोगों ने सुना होगा मूवीज़ के अंदर, सीआईडी के अंदर बहुत सारी चीज़ें पे सुनने को मिलता है फॉरेंसिक टेस्ट, है ना। उससे संबंधित एक लेटेस्ट बहुत ही गजब की चीज़ें आपके लिए लेके आ रहे हैं, नई चीज़ें हैं आपको जनरल अवेयरनेस के लिए कि भी आप मेडिकल फील्ड से बिलोंग करते हो तो आपको पता होना चाहिए फॉरेंसिक टेस्ट होता क्या है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए एक वीडियो बनाया गया है, वो आपको जल्दी ही मिल जाएगा। तो इस वीडियो को आनंद लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। इस वीडियो के अंदर इतना ही, फिर मिलते हैं लेटेस्ट अपडेट वीडियो खबर के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.